Hello एवरीवन, आज हम लोग लेक्चर नंबर थ्री देखने जा रहे हैं मॉड्यूल नंबर टू का एसी एसी सर्किट का। तो कल यहाँ पे आपका बताते बताते ऑफ हो गया था, ठीक है, तो इसलिए इसके आगे नहीं कर पाए थे। तो हम लोग देख रहे थे यहाँ पे amplitude, frequency, time period, cycle यहाँ तक देख चुके थे, ठीक है। इसके बाद हम लोग को देखना था इसी के जस्ट बाद, ठीक है, यानी जो आप पढ़ रहे थे ना एम्पलीट्यूड, फ्रीक्वेंसी सब के, तो उसी का कुछ नोट्स था, ठीक है। नोट में देखते हैं क्या लिखा हुआ है। द एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा, जो एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा है और फ्रीक्वेंसी आपका एफ है, तो ये दोनों में एंगुलर फ्रीक्वेंसी और नॉर्मल फ्रीक्वेंसी में क्या रिलेशन है पूछ रहा है आपको कि ओमेगा जो है आपका एंगुलर फ्रीक्वेंसी है और एफ जो है आपका लीनियर फ्रीक्वेंसी है या नॉर्मल फ्रीक्वेंसी है, दोनों में क्या रिलेशन है, तो टू पाई एफ का, ठीक है, टू पाई एफ, इसका वैल्यू कितना होता है, टू पाई एफ होता है। As measure radian per second, इसको हम लोग किस में मेजर करते हैं, रेडियन पर सेकेंड में मेजर करते हैं, तो यही इसका रिलेशन है। थीटा और एंगल थीटा एंड ओमेगा में क्या रिलेशन है, तो आप जानते हैं थीटा इजकल टू क्या होता है, ओमेगा टी, जो रेडियन में होता है, ठीक है। तो theta is equal to omega T, यही दोनों नोट्स था, तो आपको याद होगा। तो चलिए पीछे ही तो मिला था ये चीज़। चलिए अब उसके आगे आते हैं, the equation of an alternating quantity. Equation बताओ इसका, तो ये क्वेश्चन पूछा गया था, state the equation of alternating quantity, state in various form. Various form दूसरे फॉर्म में हम लोग कैसे लिख सकते हैं, तो as the standard wave form of an alternating quantity is purely sinusoidal, the equation of alternating voltage can be expressed as. आप वोल्टेज को ई इंस्टेंटेनियस पे और इसको भी ई को हम भी से भी लिखते हैं ना बाबू, वोल्टेज को ऐसे हम लोग भी से ही लिखते हैं, लेकिन यहाँ पे ई से पढ़ते हैं, ई एम एफ यानी करेंट, ठीक है, मतलब यहाँ पे ई से हम लोग डिनोट करते हैं वोल्टेज को। तो ई इजकल टू क्या लिख सकते हैं, ई एम साइन थीटा लिख सकते हैं इसको, ई एम साइन थीटा। जहाँ ई एम क्या है, तो एम्पलीट्यूड या मैक्सिमम वैल्यू या पीक वैल्यू। तो अगर आपको इंस्टेंटेनियस का वैल्यू लिखना है, जो अभी आप पीछे पढ़े थे याद है, इसीलिए आपको बेसिक पढ़ाए थे कि अगर ये पूछ रहा है ई टी, तो ये क्या है, इंस्टेंटेनियस वाला पूछ रहा है, उसी टाइम पे कितना होगा जो पीक वैल्यू उसका साइन कंपोनेंट, ठीक है, ई एम साइन थीटा। और जहाँ ई एम क्या है, एम्पलीट्यूड, अभी दिखाए, कल ही दिखाए थे, मैक्सिमम उसको बोल सकते हैं, पीक वैल्यू उसको बोल सकते हैं, peak of peak value of the voltage. E क्या है यहाँ पे, देखिए ये जो रिलेशन पूछा ना, इसको मिटा के हम फिर से लिखते हैं आपको, यहाँ पे फिर से मिटा के लिखते हैं। यहाँ पे आप लोग नोट्स बना रहे होंगे आई होप, ठीक है, तो ये सब नोट करते रहिएगा। जो इंस्टेंटेनियस है वो किसका है, पीक वैल्यू का कितना है, साइन थीटा का, ठीक है। तो इसी के बारे में पूछा गया था, तो ई एम जो यहाँ पे लिख सकते हैं एम्पलीट्यूड है, मैक्सिमम वैल्यू है या peak value of the voltage है। ई क्या है, instantaneous value of alternating current है।
सिमिलर, सिमिलरिटी देखें करेंट के लिए, तो करेंट के लिए भी सेम चीज़, आई जो है इंस्टेंटेनियस वाला, I am जो क्या है पीक करेंट का है, ठीक है, इंटू साइन थीटा। तो यहाँ पे I am क्या है उसी तरह से यहाँ भी लिख देंगे, I am I am है जो एम्पलीट्यूड है या maximum peak value of the current. I क्या है यहाँ पे, स्मॉल आई क्या है, instantaneous value of an alternating current. अगर आप इंस्टेंटेनियस को आई को लिखना चाहते हैं तो I am sine theta लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए, the equation can be expressed in various form. अभी दिखा रहे थे थीटा is equal to लिख सकते हैं ओमेगा टी, जो नोट्स में दिए थे, W is equal to sorry omega is equal to two pi F और F is equal to one upon T. तो अब बताइए इसको हम ऐसा इसको सरियाना चाहिए, क्या बोला था कि उसने वेरियस फॉर्म में ना किस कितने फॉर्म में इसको हम लिख सकते हैं। तो पहला फॉर्म क्या हुआ, ई is equal to क्या था, ई एम साइन थीटा, ठीक है, तो ओमेगा टी बोलिए, थीटा बोलिए, जो भी बोलिए। तो यहाँ पे क्या है, theta is equal to omega T, तो यहाँ पुट कर दिए ओमेगा टी, ठीक है, साइन थीटा था ना, तो थीटा को पुट कर दिए ओमेगा टी। ओमेगा टी को क्या लिख सकते हैं, टू पाई एफ, तो टू पाई एफ टी हो जाएगा, क्योंकि ओमेगा का वैल्यू हो गया two pi F, I T बाद, बाद का था टू पाई एफ टी। अगर इसको हम टू पाई एफ को ऐसे लिख सकते हैं, देखिएगा ध्यान से, लिख के दिखाएं थोड़ा सा, रुक जाइए, लिख के दिखाते हैं, यहाँ पे लिख के दिखाते हैं। ई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, सबसे पहले तो E M sine omega T, sine omega T, E M और साइन ओमेगा, ओमेगा को क्या लिख सकते हैं, two pi F I into T, ठीक है। चलिए एफ को क्या लिख सकते हैं आप, एफ को क्या लिख, वन अपॉन टी लिख सकते हैं, तो यहाँ पे हम लिख दे ई एम साइन और टू पाई एफ को वन अपॉन टी, ये वाला टी, तो यही चीज लिखा हुआ, इतने फॉर्म में हम लिख सकते हैं इसको, ठीक है। तो उसी तरह से वोल्टेज के लिए भी, उसी तरह से करंट के लिए भी। तो करंट is equal to क्या हो जाएगा, I M sine omega T is equal to I M sine omega two pi F T, और पाई एफ को भी लिख सकते हैं वन अपॉन कैपिटल टी, जो टाइम इंटरवल था। तो इतने फॉर्म में हम लोग लिख सकते हैं इसको। यहाँ पे कुछ नोट्स दिया हुआ है, in all the form the angle theta expressed in radian, जितने भी यहाँ पे एंगल होंगे सबको आपको रेडियन में रखना है। Hence while calculating the instantaneous value of the EMF और current, it is necessary to calculate the sine of angle expressed in radian. जितने भी हम लोग यहाँ पे एंगल कैलकुलेट करेंगे सबको रेडियन में रखेंगे। तो आइए एग्जाम्पल लेके दिखाते हैं। क्वेश्चन पूछा था, an alternating current is given by I is equal to one four one, मतलब one forty one point four sine three hundred, three fourteen T, ठीक है, यानी आई is equal to जो दिया हुआ है वैल्यू वो साइन ओमेगा टी है, ध्यान से देखें तो, ठीक है। यहाँ पे जो 314 है वो किसका, किसको डिनोट कर रहा है, ध्यान से देखिए, यहाँ पे समझा रहे हैं, पहले पॉइंट को समझ लीजिए बढ़िया से।
देखिए यहाँ पे ये जो ऐसे आप पढ़ के आए होंगे, I equal to क्या पढ़े थे, I am sine theta. तो I am किस क्या वैल्यू कितना है, एक सौ इकतालीस पॉइंट चार है, दिख रहा है, साफा साफा दिख गया होगा। और थीटा का वैल्यू कितना है, तीन सौ चौदह टी, बस हो गया, बन गया। तो इसी को बनाना है, द मैक्सिमम वैल्यू निकालना है, फ्रीक्वेंसी निकालना है, टाइम पीरियड निकालना है। तो comparing given current I, I equal to क्या होता है, I equal to अभी पढ़े थे आप, I equal to क्या होता है, I am sine omega T. तो I am का वैल्यू कितना, एक सौ एक, एक सौ इकतालीस पॉइंट वन फोर, कहाँ से क्वेश्चन दिया था, क्वेश्चन क्या दिया था, एक सौ इकतालीस पॉइंट फोर साइन और तीन सौ चौदह टी है, मतलब तीन सौ चौदह यहाँ पे ओमेगा का वैल्यू है, एक सौ इकतालीस पॉइंट चार यहाँ पे क्या है, I am का वैल्यू है, ठीक है। फ्रीक्वेंसी क्या होता है बाबू, फ्रीक्वेंसी एफ है, एफ इजकल टू क्या होता है, फ्रीक्वेंसी यहाँ पे दिया हुआ है कितना, ओमेगा का वैल्यू दिया होता है तीन सौ चौदह, ओमेगा इजकल टू क्या होता है, two pi F, two pi F, omega का वैल्यू तीन सौ चौदह, टू पाई का वैल्यू पाई, एफ का वैल्यू निकालना है, तो एफ का वैल्यू क्या हो जाएगा, तीन सौ चौदह बटा टू पाई, ठीक है। तो यहाँ पे pi omega is equal to two pi F, F का वैल्यू ओमेगा बटा टू पाई, ओमेगा का वैल्यू तीन सौ चौदह बटा टू, टू पाई, इतना आ गया फिफ्टी हर्ट्ज, फ्रीक्वेंसी निकल गया, ठीक है। अब टाइम निकालते हैं, टाइम पीरियड, टाइम पीरियड क्या होता है, one upon frequency, one upon frequency, frequency आ गया पचास हर्ट्ज, तो पचास बटा कितना हो जाएगा, यहाँ पे जो भी जितना है वन बटा पचास यानी आ गया बीस, ठीक है। यहाँ पे जो टाइम पीरियड है, ठीक है, मिली सेकेंड में जो भी सेकेंड में दिया हुआ। अब आते हैं an alternating voltage E one three hundred sine omega T plus pi by three. तो यहाँ पे बताइए किसका वैल्यू दिया हुआ है, ई एम का वैल्यू दिया है कितना, तीन सौ। यहाँ पे अगर ओमेगा की बात करें, omega T plus pi by three है, ठीक है। अभी ये ओमेगा टी है तो टी के जगह पे एक बार पाँच पुट करना है, एक बार दस पुट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो और कितने फ्रीक्वेंसी के लिए, पचास हर्ट्ज के लिए, तो E is equal to three hundred sine omega T plus pi by three. Omega का वैल्यू कितना होता है, two pi F, two pi F का वैल्यू दिया था कितना, पचास, तो पचास, तो ये सौ, सौ पाई रेडियन पर सेकेंड आ गया, यानी आपका ओमेगा का वैल्यू निकल गया। यहाँ ओमेगा पुट करने के लिए आपको वैल्यू निकल गया कहाँ से, तो फ्रीक्वेंसी दिया हुआ था, तो फ्रीक्वेंसी क्या होता है, टू पाई एफ होता है, तो टू पाई एफ होता है, टू पाई का भी वैल्यू नॉन है और यहाँ पे फ्रीक्वेंसी जो है एफ का वैल्यू दे ही दिया, तो दे दिया, तो इसका कैलकुलेट करेंगे तो ओमेगा इजकल टू आ गया hundred pi radian per second. T का वैल्यू कितना लेना है, फाइव मिली पर सेकेंड है, सॉरी मिली सेकेंड में है, तो फाइव इंटू दस के पावर माइनस थ्री सेकेंड में बदल दिए, ठीक है। तो E one is equal to three hundred sine आ, कितना हो जाएगा, सौ पाई इंटू चेंज कर लेंगे, सौ इंटू ई किसका वैल्यू है, ओमेगा का वैल्यू है, ई किसका वैल्यू है, पाँच गुने दस के पावर तीन, टाइम का वैल्यू है, प्लस पाई बाई थ्री, तो आ गया डेढ़ सौ वोल्टेज, ठीक है। उसी तरह से टाइम कितना रखेंगे, दस मिली सेकेंड रखेंगे, तो हो जाएगा कितना, टेन इंटू दस के पावर माइनस थ्री, तो थ्री थ्री हंड्रेड साइन, यहाँ पे ओमेगा का वैल्यू सौ, टी का वैल्यू कितना, दस गुने दस के पावर माइनस तीन, प्लस पाई बाई थ्री, यहाँ पे आ गया इसका वैल्यू। तो बस कितना सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है। तो यहाँ से इतना ही क्वेश्चन बनता है। अब कल से इसको डिराइव करेंगे आपको, या आपका क्वेश्चन में आपको सिलेबस में देखेंगे तो आपका सिलेबस में होगा average value of alternating current या mean value of alternating current. आप अपने सिलेबस में देखिएगा, ये टॉपिक पढ़ना है, ठीक है। तो आई होप ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, बहुत आसान सा क्वेश्चन था, ठीक है। तो ठीक है बाबू, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, ठीक है। यहाँ तक बने रहने के लिए thank you so much. I hope आपका स्टडी बेटर हो रहा होगा, ठीक है।